Hello friends, welcome to tech tutors. आप देख रहे हैं MongoDB का कंप्लीट कोर्स हिंदी में। तो अभी तक हमने डिस्कस कर लिया था क्रड ऑपरेशंस, उसके बाद इंस्टॉल, उसके पहले डिस्कस किया था इंस्टॉल कैसे करते हैं MongoDB और उसके कुछ बेसिक्स भी डिस्कस किए थे, ठीक है। और पिछले वीडियो में हमने देखा कि MongoDB operators के बारे में हमने देखा था। तो हमने eight operators, seven to eight operators के बारे में हमने देखा था। उसी पे पिछले वीडियो में मैंने आपको एक असाइनमेंट भी दिया था, तो उसी असाइनमेंट के सॉल्यूशन के रिगार्डिंग आज हम बात करेंगे आज के वीडियो में। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं कि क्या असाइनमेंट था और कैसे उसको हम सॉल्व करेंगे। तो चलते हैं इंटरव्यू क्वेश्चन सीरीज़ के वेबसाइट पे, और ये वो असाइनमेंट थ्री था जो हम लोगों ने कल डिस्कस किया था और आपको करने के लिए दिया हुआ था। तो इसके लिए हम मैंने बोला था कि जो ऊपर टेबल हमारा है, ये वाला जो टेबल है, इसी टेबल को हम कंसीडर करेंगे और हम जो है इसको सॉल्व करेंगे। तो इसको मैं एक और टैब में ओपन कर लेता हूँ कि स्क्रॉल ना करना पड़े। तो ठीक है, तो ये टेबल है और हमारा पहला क्वेश्चन है find all the cars whose price is greater than fifteen thousand. ठीक है, तो हमें उन सारे कार्स का लिस्ट निकालना है जिनकी प्राइस जो है वो फिफ्टीन थाउजेंड से ग्रेटर है। तो अगर हम देखें यहाँ पे, तो ये तो फिफ्टीन थाउजेंड से ग्रेटर नहीं है, ये भी नहीं है, ये है, ये है, ये है और बस ये वन टू टू है फिफ्टीन थाउजेंड से ग्रेटर। तो <clears throat> चलिए चलते हैं, इसको हम क्वेरी कैसे लिखेंगे। तो हमें जो निकालना है, हमें निकालना है find all the cars whose price is greater than fifteen thousand. तो हमारे पास ऑपरेटर है ग्रेटर देन के लिए डॉलर जी टी। तो चलिए चलते हैं रोबो मोंगो पे, शेल पे अपने। तो ऑलरेडी मैंने ये इन इंसर्ट करा रखा है, जो भी जो भी कलेक्शन था पूरा ये, जैसा कि हमने हम देखते आए हैं पिछले वीडियोस में उस तरह से। तो ये होंडा है, कंपनी मॉडल एकॉर्ड है और प्राइस इसकी है ट्वेल्व थाउजेंड। इसी तरह ये टोयोटा है, होंडा फिर से twelve twenty two thousand, Honda twelve thousand, fourteen thousand nine hundred. ठीक है, तो इस तरह से हमारा है। तो हमें एक ऐसी फाइंड क्वेरी चलानी है जिसमें वो हमें कार्स फाइंड करने हैं जिसमें तो आपके प्राइस जो है ग्रेटर देन ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हो।
greater than sorry greater than fifteen thousand हो। तो चलिए यहाँ पे लिखते हैं। तो हम क्या लगाएंगे, हमें किस की पे सर्च करना है, हमें सर्च करना है प्राइस की पे, तो यहाँ प्राइस लिख देंगे हम कोलन। फिर हमको क्या सर्च करना है, ग्रेटर देन, तो जो डॉलर जी टी ऑपरेटर लगेगा ग्रेटर देन, कितनी वैल्यू के ग्रेटर देन, तो फिफ्टीन थाउजेंड के ग्रेटर देन। यहाँ जी टी ई नहीं लगा सकते क्योंकि जी टी ई क्या करेगा, वो हमें वो निकालेगा ग्रेटर देन इक्वल टू, तो इसलिए हमने जी टी लगाया है। और इसको रन करते हैं तो आप देखो कि कितना रिजल्ट आया मेरे पास। स्क्रॉल करूँ तो दो ही रिजल्ट आया, ठीक है। तो दो रिजल्ट में फर्स्ट जो था जिसका प्राइस ट्वेंटी टू थाउजेंड है, सेकंड वाले का भी ट्वेंटी टू थाउजेंड है। तो दो ही कार ऐसी थी जिनकी, जिनकी जो प्राइस थी वो ट्वेंटी टू थाउजेंड के ऊपर थी। तो होप ये क्लियर हो गया होगा आपको। चलिए चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की तरफ। सेकंड क्वेश्चन हमारा है find all the cars whose price is less than or equal to thirteen thousand. तो हमें यहाँ पे लेस देन ऑपरेटर लगाना पड़ेगा, less than equal to operator लगाना पड़ेगा, यानी डॉलर एल टी ई, ठीक है, क्लियर होगी बात। डॉलर एल टी ई के लगाएंगे क्योंकि यहाँ इक्वल टू है, डॉलर एल टी नहीं लगाएंगे। तो चलते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या कर देते हैं, जी टी की जगह एल टी ई, क्योंकि इक्वल टू भी हमें निकालना है, और लेस देन ट्वेल्व थाउजेंड, क्या था ये ट्वेल्व थाउजेंड ही था ना, नहीं thirteen thousand, sorry, less than thirteen thousand, ठीक है। अब इसको हम क्या कर देंगे, रन कर देंगे। तो जैसे ही रन करेंगे तो जितने भी थर्टीन थाउजेंड के लेस वाले थे वो आ जाएंगे। देख लेते हैं, ट्वेल्व थाउजेंड है ये, ये भी ट्वेल्व थाउजेंड है, ये भी ट्वेल्व थाउजेंड है, ये फोर्टीन नाइन्टी है, तो ये भी ट्वेल्व थाउजेंड, ये भी थर्टीन थाउजेंड से कम है। तो जितने के भी आ, कम है थर्टीन थाउजेंड से, वो सारे हमारे आ गए, ठीक है। चलिए इसका प्राइस में भी टेबल में देख लेते हैं कितना है। मुझे नहीं लगता कि फोर्टीन फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी है, एक बार देख लेते हैं, सॉरी यहाँ पे, हाँ ये फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड है, तो मेरे ख्याल से गलती से ये एंटर हो गया है, तो इसको अपडेट कर लेते हैं। प्रोडक्ट आईडी एट है कि आने आपका रिजल्ट मेरे रिजल्ट से मैच करे, इसलिए हम इसको अपडेट ही कर लेते हैं। फोर्टीन थाउजेंड ये नाइन हंड्रेड है। चलिए इसको सेव कर लेते हैं। तो अब जब इसको रन करेंगे तो तीन ही रिजल्ट आएगा क्योंकि उसका जो फोर्टीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड हो गया, ठीक है। होप ये क्लियर हो गया होगा सेकंड क्वेश्चन। चलिए देखते हैं थर्ड क्वेश्चन, सॉरी थर्ड क्वेश्चन है find all the cars whose company is Toyota, Honda और BMW। मुझे ऐसे कार्स की लिस्ट चाहिए जिनकी कंपनी या तो टोयोटा हो, या तो होंडा हो, या तो BMW हो, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन के लिए मैंने रिकमेंड किया था कि आप क्या करो, आप $in यूज़ करो, ठीक है, क्योंकि $in में हम एरे में दे सकते हैं नेम्स और वहाँ से हम डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसको भी करते हैं। तो टोयोटा, होंडा, होंडा और BMW ये इस पर लगाना है। तो कैसे लगाते हैं $in, सेम चीज़ ऐसे ही। तो हमें प्राइस पे नहीं फिल्टर करना है, कंपनी पे फिल्टर करना है। तो यहाँ लिख देंगे कंपनी, ओके। फिर यहाँ पे लिखेंगे हमें $in लगाना है, तो $in लिखेंगे और यहाँ पे हम एरे में वैल्यू देंगे जो जो हमें देना है। तो हमें क्या क्या एरे में वैल्यू देना है वो देख लेते हैं। हमें देना है टोयोटा, होंडा एंड BMW। तो टोयोटा, तो ये स्ट्रिंग है तो स्ट्रिंग में देंगे हम T O Y O T A Toyota, ठीक है। सेकंड क्या है, होंडा, वो भी क्लियर हो रहा होगा आपको, होंडा, और थर्ड है BMW, BMW, ठीक है। चलिए देखते हैं। चलिए रन किया हमने तो कितने रिजल्ट आ गए, छः रिजल्ट आ गए। देखो ये भी टोयोटा का ही है, ये होंडा का है, ये टोयोटा का है, ये होंडा का है, ये टोयोटा का है, ये होंडा का है। BMW का कोई भी नहीं है, इसलिए BMW का इसमें नहीं आया। तो इस तरह के क्वेश्चंस के लिए जहाँ पे आपको ज़्यादा ये कंडीशंस दिए हों, इस तरह के लाइक कंपनी का नाम ये टोयोटा, होंडा, ये फिर और एक आध दो और और, और चीज़ों का नाम दिया हो, तो उस केस में $in लगाना सही होता है, क्योंकि $in से हमारी क्वेरी शॉर्ट हो जाती है। चलिए, और एक ही क्वेरी में हम कर भी सकते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find all the cars whose model is not Accord और कैमरी। मतलब हमें उन कार्स की लिस्ट चाहिए जिनका मॉडल एकॉर्ड भी नहीं होना चाहिए और कैमरी भी नहीं होना चाहिए, मतलब दोनों नहीं होना चाहिए। तो ये क्वेश्चन थ्री के जस्ट अपोजिट है। क्वेश्चन थ्री में क्या बोल रहा था, क्वेश्चन थ्री में ये बोल रहा था कि हमें उन कार्स की लिस्ट चाहिए जिनकी कंपनी टोयोटा, होंडा और BMW हो, और इसमें क्या चाहिए, उन कार्स की लिस्ट चाहिए जिनका मॉडल एकॉर्ड और कैमरी नहीं हो। तो यहाँ पे क्या लगाएंगे, not in, N I N, okay. तो चलो लगाते हैं, मॉडल पे फिल्टर लगाना मुझे यहाँ पे, तो सेम ऐसे ही लगेगा, यहाँ लिख देंगे मॉडल, ठीक है।
और यहाँ पे लगेगा निन, और यहाँ पे क्या लगना है हमारा, कौन कौन सा था ये, एकॉर्ड और कैमरी, तो यहाँ लिखना पड़ेगा Accord, A double C O R D, और यहाँ पे लिखना पड़ेगा Camry, C A M R Y, ठीक है। अभी एम डब्ल्यू हटा देते हैं यहाँ से। तो ये क्वेरी बनेगी। तो इस, इसके, इसमें क्या आएगा कि हमें उन सारे कार्ड्स की लिस्ट आएगी जिनका मॉडल एकॉर्ड और कैमरी नहीं होगा, इनको छोड़ के बाकी सारे का लिस्ट आ जाएगा मेरे पास। चलो देख लेते हैं। चलो ये किस क्या है, एलांट्रा है, ठीक है, ये भी एलांट्रा है, ठीक है, एलांट्रा ही आया और बाकी एकॉर्ड और कैमरी नहीं आया। एक बार हम चेक कर लेते हैं, वेरीफाई कर लेते हैं यहाँ से कि ये सही है कि नहीं। तो एकॉर्ड, कैमरी, एलांट्रा एक है जो अलग है, हाँ सिर्फ एलांट्रा ही है अलग है, बाकी सबका जो है या तो एकॉर्ड है या तो कैमरी है, ठीक है। तो <clears throat> होप ये भी क्लियर हो गया होगा आपको। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ। फिफ्थ क्वेश्चन ये बोल रहा है find all the cars whose company is Toyota and model is Camry. चलो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि यहाँ पे दो कंडीशन मुझे लगानी है, उस कंपनी का नाम टोयोटा होना चाहिए और मॉडल का नाम कैमरी होना चाहिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को हम कई तरीके से कर सकते हैं, चलिए हम डिफरेंट तरीके डिस्कस करते हैं किससे किससे किया जा सकता है। तो सबसे सिंपल तरीका हम लगाते हैं find operation with no operator, ठीक है। तो उसका कंपनी टोयोटा होगा और मॉडल कैमरी होगा, ठीक है। तो यहाँ पे कर लेते हैं इस फाइंड में। तो अभी क्या है, कंपनी पे लगाना है, ठीक है। तो कंपनी में क्या हो जाएगा, टोयोटा, टोयोटा, और मॉडल क्या होगा, कैमरी, सॉरी स्मॉल एम है, ये आप ध्यान दीजिएगा, ओके। तो ये ये किसकी लिस्ट देगा, ये उनकी लिस्ट देगा जिनकी जिन जिनके कंपनी का नाम टोयोटा हो और मॉडल कैमरी हो। ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होगा तभी वो लिस्ट में हमारे आएगा सर्च रिजल्ट में, ठीक है। देखते हैं इसको रन करा के, तीन लिस्ट हमारे पास आ रही है जिनका देखो कंपनी नेम इसका टोयोटा है, मॉडल कैमरी है, इसका भी कंपनी नेम टोयोटा है, मॉडल कैमरी है, इसका भी टोयोटा और कैमरी है, और किसी का ऐसा नहीं है जिसका जिसमें दोनों कंडीशन सेटिस्फाई होते हों, ठीक है। चलो यहाँ पे आप हमेशा ध्यान रखो कि ये एंड है, एंड $and Operator यहाँ पे हो रहा है, क्योंकि जब ये कंडीशन मतलब जब ये कंपनी वाली कंडीशन और मॉडल वाली कंडीशन दोनों दोनों अगर फुलफिल होगी तभी वो हमारे सर्च रिजल्ट में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक है। चलो ये क्लियर हो गया। अब इसको हम लोग और कैसे कर सकते हैं, हम लोग इसको कर सकते हैं डॉलर $and Operator से भी कर सकते हैं, ठीक है। तो डॉलर $and Operator से, ऑपरेटर से इसको कैसे करेंगे, तो इसमें लिखेंगे डॉलर एंड कोलन, और एंड में हमेशा किसमें होता है, एरे में होता है। एरे में, एरे में क्या होता है, एरे में हमारा कंडीशंस होते हैं। तो पहला कंडीशन क्या होगा, इसको हमें देना पड़ता है इसमें। अगर आपको ये क्लियर ना हो रहा हो तो मेरी प्रीवियस वीडियो आप जाके देख सकते हैं, उसमें काफ़ी डिटेल में एक्सप्लेन किया था इसको। और ऐसे तो जिसका कंपनी टोयोटा है और मॉडल कैमरी है उसका रिजल्ट जो है यहाँ पे आएगा। देख लो सेम रिजल्ट आया, वही तीन रिजल्ट जो मेरे उस वाले में आ रहा था। तो इसको हम लोग दोनों तरीके से कर सकते हैं, फर्स्ट वाला जो मेथड बताया उससे भी और ये वाला जो मेथड बताया उससे भी। तो ये $and Operator काफ़ी, $and Operator जो हो गया, $in हो गया, ये $nin हो गया, डॉलर और हो गया, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑपरेटर्स हैं और बहुत ही यूज़ होने वाले ऑपरेटर हैं हमारे डेवलपमेंट में, तो इसको आपको याद रखना चाहिए। चलिए हम आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा है find all the cars whose year is 2010 और कंपनी इज होंडा। मतलब हमें उन ऐसे कारों की लिस्ट फाइंड करनी है जिनका ईयर 2010 हो या फिर उनका कंपनी होंडा हो, ठीक है। मतलब या फिर ईयर 2010 हो जाए या फिर कंपनी का नाम होंडा हो जाए, तब भी मतलब इसमें से अगर कोई भी एक भी कंडीशन अगर सेटिस्फाई होती है तो हमें वो सर्च रिजल्ट निकाल के देना है। क्लियर हो गया? चलिए चलते हैं, इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या लगाना पड़ेगा, यहाँ पे हमें लगाना पड़ेगा डॉलर और ऑपरेटर। एंड से नहीं हो पाएगा, डॉलर और से होगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी एक कंडीशन अगर सही होगी तो हमें रिजल्ट जो है देना है, क्योंकि यहाँ पे और लिखा हुआ है, ठीक है। तो जिनका ईयर क्या होना चाहिए 2010, तो ईयर में हम यहाँ पे ले लेंगे दो कंड, ऐसे एग्जैक्टली जो सिंटेक्स होता है एकदम एंड की तरह ही होता है, तो इसमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है ज़्यादा। तो ईयर जो होना चाहिए क्या होना चाहिए 2010, ठीक है, और, और कंपनी नेम होंडा होना चाहिए। तो यहाँ कंपनी पे फिल्टर लगा देते हैं, ठीक है, तो ये, ये क्या रिजल्ट देगा, या तो मेरे ये कंडीशन सही होगी तब भी वो आ जाएगा रिजल्ट में, या फिर ये कंडीशन सही होगी तब भी वो रिजल्ट में आ जाएगा। सॉरी, ये सेलेक्टेड है इसलिए नहीं आ रही है, हटा दो इसको आप। ठीक है, तो पांच रिजल्ट आए, तो इनमें देखते हैं हम क्या क्या है। ठीक है, इसमें भी देख लो होंडा है, होंडा वाला कंडीशन सेटिस्फाई हुआ है, ईयर वाला नहीं हुआ है क्योंकि ईयर तो इसमें 2009 है। इसमें कौन सी कंडीशन सेटिस्फाई हुई है, होंडा वाली ही हुई है। इसमें कौन सी हुई है, इसमें, इसमें भी होंडा वाली हुई है। फोर्थ वाले में इसमें ईयर वाली हुई है कंडीशन सेटिस्फाई। ठीक है, तो आपको क्लियर हो रहा होगा कि दोनों में से अगर कोई भी कंडीशन सेटिस्फाई है तो ये रिजल्ट में आ रहा है। फिफ्थ वाले में देखिए, इसमें होंडा वाली हुई है। ठीक है, तो आपको क्लियर हो गया होगा कि और और $and Operator कैसे काम करता है MongoDB के अंदर। तो होप ये आपको असाइनमेंट क्लियर हो गई होगी और आपने मैच कर लिया होगा अपने आंसर से। और अगर आपको कोई डिफरेंस मिलता है या फिर अगर आपको कोई क्लियर चीज़ नहीं होती है तो आप हमसे पूछ सकते हो कमेंट करके। तो अभी हमने जो कल डिस्कस किया था पिछले वीडियो में, वो डिस्कस किया था सेवन ऑपरेटर्स के बारे में, जो जितने भी ऑपरेटर्स हमने फाइंड के साथ हम लगा सकते हैं सर्चिंग के केस में, उन सारे ऑपरेटर्स के बारे में हमने डिस्कस किया था। अब जो आगे हम डिस्कस करेंगे, इसका जो सेकंड पार्ट होगा operator 2 में, उसमें हम डिस्कस करेंगे अपडेट करते टाइम हम कौन-कौन सा ऑपरेटर यूज कर सकते हैं। ठीक है, जिसमें से हमने एक ऑपरेटर ऑलरेडी देख लिया है अपने क्रड वाले में, वो डॉलर सेट ऑपरेटर था। ठीक है, वो भी अपडेट के टाइम ही यूज़ होता है। उसके अलावा भी कौन-कौन सा ऑपरेटर्स हैं जो हम यूज़ करते हैं वो देखेंगे। अगर टाइम बचा कल के वीडियो में तो हम देखेंगे कि अगर हमारे पास ऑब्जेक्ट है, मीन्स अगर हमारे पास एक की के अंदर ऑब्जेक्ट है तो उस ऑब्जेक्ट पे कैसे ऑपरेशन परफॉर्म करते हैं, और मतलब एम्बेडेड ऑब्जेक्ट की बात कर रहा हूँ मैं, उसके अंदर से कैसे हम चीज़ों को फ़िल्टर करके बाहर लाते हैं। फिर उसके बाद हम डिस्कस करेंगे कि एरे के अंदर कैसे सर्च करते हैं, कैसे पुश करते हैं एलिमेंट्स को, कैसे पॉप करते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे आगे आने वाली वीडियोस में। एक बार ये सारा रैपअप हम कर लेंगे ऑपरेटर्स पार्ट, देन हम लोग चलेंगे एग्रीगेशन पे, फिर एग्रीगेशन हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो <clears throat> होप, अ, ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और आगे आने वाले वीडियो में मेरे साथ बने रहिए। ठीक है, चलिए तब तक के लिए थैंक्स, बाय।